प्रेंट एक बार फिर से आगाई हम लोग और इस बार विंटर मनाली तूर करने के लिए निगल पड़े हैं अभी टाइम क्या हो रहा है एक बचके चौबिस मिनट हो रहे हैं एक बचके चौबिस मिनट हो गया है सैनी वेश्वाट आवा पर खड़े हुए हैं चाय पीती है क सब्सक्राइब करनाल कितना है अभी करनाल होगा कर देखने के लिए मिलेगी इस स्रीज में तो बने रहिएगा वीडियो एंड तक देखिएगा चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब करिए यहां के फोटोस देखना चाहते हैं मनाली ट्रिप के तो इंस्टा पर फॉलोड कर लीजिए और एक और बात बता हूं इस ट्रिप पर आपके लिए एक सर्प्राइज भी है अच्छा एक चीज और बता दूं कौन-कौन जा रहा है इस बार मैं तो हुई हूं मेरे बड़े भाई मोहित जी मनीज भाई और मैंग भाई इनको आपने पहले भी काफी सारे में आपको कुछ स्पेशल देखने को मिलेगा और हो सकता है यह वह हमारी टीम का हिस्सा बन जाएंगे तो चलते हैं भी आगे बहुत ठंड है टोबा पहन ले पहन ले पहन ले चदर पहलो चदर ओलो यह पिल्कुत देहाती लुप में आखें यह निका ड़ाबा एक्छी य सब्सक्राइब कर लिया कर लिया कर लिया कर लोगर कर लिया कर लिया कर लोगर मैं आपके साथ एक बात शेयर करना चाहता हूं अगर आप मनाली घूमना चाहते हैं तो अब आप हमारे थ्रू यानि MS Vlogger के थ्रू तूर पैकेज बुक कर सकते हैं MS Vlogger के थ्रू तूर पैकेज बुक करने के आपको बहुत फायदे मिलेंगे जिसमें आपको कमफेटेबल जर्नी, पैस्ट होटेल और डिलीसियस फूड सर्व किया जाएगा साथ ही साथ लोकल साइट सीन आप बहुत कमफेटेबली घूम पाएंगे जिसमें बजट तूर से लेकर लगजरी तूर तक के सभी पैकेज हमारे पास अवेलेबल हैं पैकेज बुक करने की डिटेल डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में दी गई है और आप स्क्रीन पर भी देख रहे होंगे तो देर किस बात की जल्दी से पैकेज बुक कीजिए और मनाली घूमने निकल जाएगे हमने जो रूट लिया निकले हैं और मेरेट से शामली शामली से करनाल ये रोड अलग है यहा पर अभी जगजगे डायवर्जन है और इस रोड पर ट्रक बहुत है और हमेशा से रहते हैं इस रोड पर ट्रक पहारों पर तो आपको ओफ रॉड देखने को मिलते हैं लेकिन यहां देखे हाइवी पर भी आफ रोड है अंडर कंस्ट्रक्शन है ना रोड भी तो घाइज बढ़ रहे है करणाल की तरफ और करणाल मेरे ख्याल से आधे गंटे का रास्ता मुश्किल से हुगा अब रोड भी काफी क्लिक्टा का गया है कोहरा भी अब फिलाल तो नहीं दि चल रहे हैं बढ़ रहे हैं और रात वाले डिए वाड़ भी बढ़िया है अच्छा आप लोग का एक हमेसा रहता है सवाल कि में गाड़ी नी चला ता अब देख लो गाड़ी चला है एक्छुली इसके पीछे का जो में कारण आपको बताता हूं कि अब ट्रिप स्टार्ट तो पारी के शुवात करते हैं सुबीच जी और कहा तक करते हैं तक तो रात में रहां चूट करते नहीं थे कंगर पुराने अगर व्लॉग देखे हूंगे आपने तो वहां करते थे लेकिन इस बार हम ने सोचा कि आपको चलो दिखाते हैं रात के भी नजा रहे तो इसलिए शोबी जी आपको driving करते हुए दिख रहे हैं उसके बाद शोबी जी के आत में आजाएगा यह तो आपको गारी चलाते हुआ दिखूंगा लेकिं शोबी जी आपको नह पूरी राध गाड़ी चलने वाली है कल भी पूरा दिन चलेगी अब देखो आप सामने का नजारा क्या नजारा तो कुछ नहीं आपको अच्छा वाला है वे दिखाएंगे जब करनाल पहुंच जाएंगे यह जो टाइम है वह जनवरी का सब्सक्राइब चल रहा है और आज तो चार जनुवरी का सुबह का समय है करीब दो बजे का तीन जनुवरी में यह ट्रिप हमने स्टार्ट की थी और सर्प्राइज आपके लिए सारे हैं दून सर्प्राइजों का भी आप इंतजार करते रहे तो गाईज अब आगे हैं कि हाईवे पर इतना अंबाला यहां से आड़ सट्र के असपास है तो अभी करणाल से निगले हैं तो कुरू छेत्र पहुंचने वाले हैं रोट की कंडिशन ओंध बढ़ी हाँ बदए क्या फर्माना चाहते हैं आप आप वहरी आने में यूपी सा च्छी है सड़क बढ़ी है यूपी का च्छी लिए पहीं गट्टे हो जाद हो रहे हैं यह नेशनल हाइवे है यह स्टेट गवर्वर्मेंट के अंडर में यह पता नियुक्त है यहां पर रश बहुत है देखो मैं आपको दिखाना चाहिए रश बहुत है यानि कि रस में मतलब वो बहुत चल रही है अगर आप जा रहे हैं तो यही रहता है और तुरिस्ट का फेवरेट रोड है यह जहां तक मुझे लगता है वहां वैष्णोदेवी जाते हैं तो इसी रोड से जाएंगे अगर बाय रोड जा रहे हैं तो आप फुद देख लीजिए शांदार रोड है और थोड़ी थोड़ी दूर पर यहां पर आपको हरिनाणा पंजाब के फेमस धावे भी देखने को मिल जाए हमेली बहुत मिलत तो इस तरह के ना बहुत सारे डावे पढ़ते हैं तो अंबाला 66 किलोमेटर रह गया यहां से लुदियाना 183 लुदियाना तो हम जाएंगे नहीं हम लोग निकलेंगे कुरुषेत्र अंबाला अंबाला से रूप नगर साइड जाएंगे और रूप नगर से फिर के घर भी जाना है क्या इस बार कंगना रनावत के घर जाएंगे के नहीं जाएंगे लेकिन यह शुर है कि मनाली जाएंगे और मनाली के बहुत जबर्दस्त आपको नजारे जरूर दिखाने वाले उस बात की गरंटी मैं जरूर देता हूं बर फीले न जा लिए स्नौफॉल रैनफॉल नहीं स्नौफॉल यह तोड़ा सर्फी यह होता है अब ऑबनाव से फूर्दस्त आ जाते हैं जनर्ली न जब बातना जाते हैं घर जाते हैं देखने के लिए मिलता है स्नोफॉल बहुत कम देखने के लिए मिलता है उसके लिए जैनुवरी फैर्वरी यही मंत बैस्ट रहे हैं आपको एक किस्सा और बताता हूं अमेशा हम जैसा फैस्टिवल आता है मारा दिवाली तो हम बोते हैं है पी दिवाली तो कई बार क्या होता है जब होली पे किसी को सब्सक्राइब होता है यह बात तो है अगर मोसम थोड़ा खराब हो जाए ना क्लाउड हो जाए बादल हो जाए तो फिर स्नोफॉल के चांसे जाए होता है सब वैल क्वालिवाइड है तूरिंग का भूत पता नहीं कहां से चड़ गया तो यहां पर बहुत सारे बैठे हैं जो इस वीडियो को देख रहे हैं और ट्रेवलिंग का भूत उनको भी है किस को गुमने का शौक है क्या करें हर कोई दिवान हो जाता आपकी वीडियो देख के बहुत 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 दिन्यवाद है रेंहों क्या एक सब को लेकि क्यों बैड़ गया इस नोगों वाल देगा ही गल्ती होगी और बता तरावडी कुरुचेत्र अम्बाला केंट अमरस सबसे पहले में बता दूं आपको पहाडी इलागा सुरू हो गया है एलमेंटरी हो गया है और बहुत सीट लेहर जल रही है इस विलासपूर की तरह बढ़ रहे हैं अब हम लोग लेकिन जहां अभी हम खड़े है ना यहां से जो व्यू देखने के लिए मिल रहा है निटे का बड़ाई बड़ाई गजब गा नीचे बहादल है उपर कुछ औरेंज गलर का आसमान दिखाई पड़ रहा है और जी इधर खड़ी हमरी स्टेंटरो इधर जाना है मैं वनाली बिलासपूर आएगा पीछे नेना देवी मंदिर का एक रास्ता डाइवर ठो रहा था क्या खार्यों यह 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 कैसा रुक भीका परसाद है वाल्या यह काङ old कली यह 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 जिलिखा देवानिस devil किया डिखादी नीचे oh कहां तूट रहा है अखरोट अच्छा लग रहा है नजारे अच्छे लग रहे है तो फ्रेंट्स बिलासपूर पहुच चुके हम लोग भी यहां से मनाली करीब रह गया है 170 km के लिए जाता है यह वाला यह रास्ता जाएगा गोविंदस अगर लेख के लिए विधस पूसद निखल गए विलास्पूर को ठूबा। से थोड़ा गया गया है और यहां यहां घया गड़ी रोकने का एक और हमारा मंक्सद का यह कोरी चल रही है नहте को पानी रख दिया है यहauge कquila और को टेबल चुला और शॉबते इसका कुछ प्रमोशन नहीं कर रहे हैं और पीनट है यहां पर कुछ चिप्स वगेरा हैं दूद घर से लेकर आये थे मास्टर शेफ है मनीश तो क्या रेडी कर रहे हो अब तो बना रहे हैं कॉफी प्रोड थी चर्ड़ एक और बता दू में रोड ट्रैफिक काफी जादा है बहुत गारी यहां मतलब सीदी सी बात है कि मनाली में जबरदस्त भीड रहने वाली है एक तो सर्दियों का सीजय जनवरी है तो उसनों भी देखने के लिए मिलेगी कि निट खा जा जाते हैं अच्छा एक चीज में और बता दूं जब भी हम हम हिल पर आते हैं तो यह सारी अक्टिविटी जिरूर करते हैं वह भी बात है लेकिन पहाडों पर जाके यह सब कुकिं कि मोली सां मां मोली तमयटोव तैप सुप है कॉली चार्डी इसके बाद बनेगी मैगी इप्पी बनेगी, मैगी नहीं बनेगी मैगी का नाम ऐसा रटा पड़ा कि हर घर में मैगी असानी से मेंगी वह मार्गेटिंग है उनकी उसकी मार्गेट हो गया जैसे बनाया है कि बच्चा-बच्ची की मुष्ची की मुष्ची जैसे कॉफी बोलते है वाली चाय रेडी हो गई है अब आर पस एक एक श्राम ढूंड रहा है कोई भाई मिल जाए उसे पिला देंगे तो खाली कड़ाई क्यों गरम कर रहे हो देखे इस तूर्गी सबसे खास बात क्या है पता है हम अपने साथ एक शेफ पी लेकर रहे हैं औ किके और हमने हम य है है सफथ है अ करा यह है साओधी अरब का ऑइल यूस्ज किया है था हूआ हो साओधी अरभ का उयल में सबस्क्राइब समय पका हुआ हुआ latis कि अब सोच भी निसक्ति कभी सपने में गी साओधी अरब से मंगाया देखो मैं दिखाना चाहूंगा साओधी अरब का रिफाइंड गरम हो गया आज उसमें डाल दिये हरी मिर्च काटके डाल दिया तामाटर डाले जा रहे हैं है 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 अब है एक हुआ है एक है है कि इप्पी हो गई है यह तक हैसी है अब अब जारें पहतर है मझा या नैसले के ले दे बहुत वाकर में बाहए बढ़िया है बढ़िया है कि देख आप कि मैं और खाके देख लेता हूं तब बताता हूं कैसी है तो फेंट्स अभी सुंदर नगर हम लोग पहुच गाए है और यहां से करीब 135 किलो मेटर मनाली रह गया है और सामने ना उंचे-उंचे पहाडों पर बरफ दिखाई दे रही है मैं दिखाता हूं आपको वीडिया तो यह नहीं जारे देखिया सुंदर नगर के बीस किलो मेटर के आसपास यहां से मंडी है और 135 के आसपास मनाली कि वैदर आप देख रहे हैं यहां तो अच्छी कासी दूप निकली हुई है मनाली कैसा रहेगा वो आपको आगे दिखाएंगे तो वीडियो पूरा जरूर देखिएगा यहां के फोटो देखने के लिए इंस्टा पर फोलोग जरूर कर लिए मुस्क्राइए आप सुन्दर नगर में हैं सामने लिखा हुआने को लेहे यहां से 625 किलो मेटर मनाली 136 कुलू 93 और मंडी 25 किलो मेटर सुन्दर नगर में एंट्री हो गई हमारी यहां से चंडीगण और शिमला के लिए एक रास्ता होता है सुन्दर नगर से और बिलासपूर से भी था और बिलासपूर के बाद भी रास्ता था शिमला के लिए तो यहां आने के बाद शिमला जाने के लिए भी बहुत सारे अल पहुच चुके हम लोग अब भी लेक के ठीक पास में गाड़ी खड़ी करी है लेक दिखाते हैं आपको यह सुन्दर नगर की लेक है और यह बीच में जो आप यहां पोइंट देख रहे हैं न यह वाला यह आई-लेंड है कि गूगल मैप पर भी हम देख रहे हैं इसको आई-लेंड बोला जाता है पानी कुछ कम लग रहा है लेक में वरना काफी ज़्यादा पानी रहता है समय हमेजा आज पानी कुछ कम है वहां न दूर पहाड़ों पर बरफ भी दिखाई पड़ रही है मैं जूम करके आपको बूद है वैसे प्रॉपर जो सीटी इना इस में रोड से लेफ्ट हैंड पर बसा हुआ है और यहां से धरमशाला पठान कोड के लिए भी रास्ता है अगर आप पठान कोड जाना चाहते हैं या धरमशाला मेकलोड गन जाना चाहते हैं मनाली से तो मंडी से डाइवर्जन लेना पड़ता है और देगे कितना खूबसूरत गुरुद्वारा आ गया है कि बॉलीवूड एक्ट्रेस कंगनर रनावत का होमटाउन भी है मंडी चले तो फिर कंगनर रनावत के घर अच्छा यह देख रहो वहां पूरा मंडी बसा हुआ है वह सिटी है यहां से डाइव तो पहुचेंगे पठानकोट धर्मशाला मेकलोडगन जहां भी जाना इधर से जाना होगा यह वाला रोल लेकिन हम आ गया है इधर से सीधे 108 किलोमेटर है मनाली यहां से और पठानकोट अगर इधर से जाते तो 208 किलोमेटर तो फ्रेंट्स मंडी में अभी हम लोग है कि मनाली कितने बजे पहुचते हैं अभी जो टाइम हुआ है एक बजकर 20 मिनिट हो गया है जैसी दोस लोग आते हैं निकलते हैं यहां से मंडी से अब कुलू आएगा कुलू के बाद मनाली उससे पहले बुंतर एक जगह आती है जहां पार कुलू मनाने का एयरपोर्ट भी है मुंतर अब जाने की जो पढ़ती नहीं है वैसे बाइपास बन गया है तो बार बार निकलते हैं पहले अंदर से जाते थे तो फिर काफी ट्रैफिक भी रहता था जगह जगह पर काम चल रहा है रोड पर अभी भी लेकिन फिर भी अब तक जितना भी हम आए हैं तो मो पोरा हाइवर बन चुका है मनाली तक लेकिन रोड बी काफी काफी चोडवाइब कराना डी माँ है मनाली तक ट्रेन जाब वात को जा रही है जो तो महरा जो रूट बचा हुआ है वो चल रहा है वह जल्दी पूरा हो जाएगा फिर सीधा जम्मो से स्रेनगर तक ट्रेन जलेंगे पुल्डू यहां से 43 और मनाली है 83 किलो मेटर है श्री हडोंगी हडोंगी माता मंदिर है लेंड स्लाइड जोन है यह किर्पिया संबल कर चले लगी कप चाय बीते हैं फिर बढ़ेंगे आगे देखते हैं कहीं दावावाव मिले तो अगर चका चक रोड़े यहां तो एक डाइबर्जन आ रहा है अब यहां से अगर सीदे जाते हैं तो जाते हैं तीर्थान वैली जी भी जलोड़ी पास और सीदे फिर उस रोड़ सा आगे निकल जाएं तो नारकंड़ पहुच जाएंगे अब वह जगए दिखाता हूं जाता है तीर्थान वैली जी भी जलोड़ी पास और फिर नारकंड़ा और हम जाएंगे मनाली तो भुसेंगे इस टनल में यह आ गए हम कुल्लू वाली टनल के बाहर जाएंगे पाड़ी लगाती साइड में चिल्टे बाहर हूं जाए समोसे खाने के लिए रुखे हैं हम हमारे यहां बच्चे आएंगे गूमने तो यहां पर इतना कंस्ट्रेक्शन हो चुका है पहाड़ों के चारो तरप वह कहां थे पहाड़ पहाड़ यह देख रहो यह पुरा गर तोड़ दिया है तो इस घर चोड़ो नेच्रल बीूटी है वो अपना अपने अपने बना रखे ऊदर तो यह तो बना रिकास हो तो रहा है लेकिन इस विकास के पेछे जो क्राकर्ती पुंदरता का जो दिरस्च्च था वो चुप चुका है आपकाफी तोड़ क्यों घुमनाते हैं हमाचार मिल्रो बना लिक चाय समोसे भी चल रहे हैं ताहिन रुकते हैं गहीं देखते हैं ढ़र गेट आने वाला है मनीकरन चोक आजाएगा टोल-गेट के बाद जहांसे मनीकरन का रास्ता डाइवाइड होता है किसान होना यहां पर कुछ मोर्चा लिगाला हुआ है इस्ट्राइक की होई है जिसके वैसे टोल प्लाजा अभी फिलाल बंद है कसोल 35 किलो मेंटर मनाली 58 ले 485 कसोल के लिए रास्तर डाइवर्ट होगा मनिकरण चौक से अब जी रीवर राफ्टिंग के पॉइंट पर आ गए हम लोग यहां दोनों साइड में ना राफ्टिंग के लिए काफी सारी दुकाने बनी हुई है कि यहां से आजाएगा भुंतर हवाई एड़ा 6 किलो मीटर उसके लिए अलग डाइवर्जन है कुलू 16 है और मनाली 56 देखो यह जो रास्ता अंदर की तरफ गया यह गया भुंतर सिटी में एरपोर्ट की तरफ यह आगया बाइपास कुलू और मनाली के लिए मनीकरण का डाइवर्जन पॉइंट आ रहा है सामने मैं दिखाता हूं आपको मनीकरण यहां से 31 किलो मेटर है उन्तर हवाई एड़ा 5 किलो मेटर मनाली 49 मनीकरण 31 और मनीकरण रोड पर ही करीब 25 किलो मेटर के आसपास कसोल है तो तोड़ वाद रोड चोड़ा करने के विए सारी आसपास का जितने भी होटल वगरा थे डाबे थे सब तोड़ दे गए हैं यह मनीकरण कसोल जाता है यह वाला रोड जाता है जी मनीकरण मंद्र है वहाँ पर और घुरुदवारा है और गरम पानी के कुंड पूर्स इस से कुल्व से दाइवाड होता है तो तर न वोड़ जाता है हम अब छिदॹने सीथा लासे मनाली मनिकरन के डाइवर्जन पॉइंट है वो कुलू से पाच किलो मेटर पहले है और यहां से मनाली कदीब 45-46 किलो मेटर के आसपास रह गया है कुलू सुटी में भी जाने की जरुत नहीं पड़ती है बाहर से निकल जाते हैं कि यहां कि यहां कुलू और कुलू जाने वाले रास्ते कि वाला पुल तो भी तूड़ गया है नया पुल बन चुका है कि यह रास्ता नीचे वाला कुलू आप और उपर वाला मनाली के लिए week कुलू और यह जाएगा मनाली मनाली 17 किलोमेटर रह गया यहां से रोहतांग 71 किलोमेटर और लेच चारसो तिराणवे जैसे जैसे आगे बढ़ रहे हैं टेंपरेचर लो होता जा रहा है मनाली से करी 10 किलोमेटर पहले हैं और यहां पर होट एर बालून की राइड की जा सकती है तो देखो इतना बड़ा बैलून है आग लगा दी गई यह नीचे उसके तो चल रहे हैं भी हम मनाली मनाली में एंट्री होने वाली है लेकिन उससे पहले देना होता है ग्रीन टेक्स कार को 200 रुपे बड़ी कार को सेवन सीटर को 300 बस को 500 इस अब देना पड़ता है अब देखते हैं क्या है आप है जो लोकल हिमाचयल परदेस लिए उनको नहीं रोका जाता है नों सथे इस टेट की गाडियों को रोका जाता है क्या है है कि अ तो आब हम रोज आता है ता रोज लेते हैं तेले बटा हो साथ दिन तक अच्छा चलो फास्टेक से लिए जाते हैं गाड़ी से 200 रुपी लिए जाते हैं फास्टेक भी चल जाता है कैस भी दे सकते हो मनाली में जस्ट एंट्री से पहले क्रिन टैक्स देना पड़ता है तो फ्रेंट्स मनाली में लगब लग एंट्री हो गई है हमारी कि सामने पहाड पर चोटियों पर अच्छी खासी परफ भी दिखाई देने लगी है वाह क्या नजा रहा है जबर्दस्ट मनाली रह गया यहां से दो किलो मीटर सोलंग वेली 18 रोतांग 56 और ले 478 अब मनाली मॉल रोड की तरफ जाना है तो यहां से हमें लेफ्ट लेना पड़ेगा लेकिन देखने वाली बात है कि वह रोड चालू है या नहीं पहले तो वह अंडर कंस्ट्रक्शन था इस बार देखते हैं चालू है या नहीं यहां से अगर राइट ले तो सीधे सोलंग वैली लेह जद्दाग लाहूल वैली सब जगे निकल करते हैं और यहां से हो जाती है मॉहल रोड मनाली मोडल टाउन की तरफ एंट्री तो प्रोपर मनाली में एंट्री हो गई है हमारी मिलते हैं आप से भी यह जी पेड़ पार टैक्सी खड़ी होई है मनाली लोकल घंदे कलिए है है किस room में किस hotel में हम लोग रुकने वाले हैं इसके इलाबा आप लोग की demand थी कि मैं आपके लिए मनाली टूर package लेकर आऊ तो package स्टार्ट हो चुके हैं अगर आप मनाली घूमना चाहते हैं या फिर शिमला भी घूमना चाहते हैं तो booking detail description box में दी गई है, आप call कीजिए, WhatsApp कीजिए, tour package book कीजिए और Manali या Shimla ये दोनों जगा ओपर घूमने के लिए निकल जाएए चलिए लेकर चलता हूँ मैं आपको hotel में, ये है हमारा hotel जहां हम आज रात का stay करेंगे यहां के room बहुत शांदार है, अगर आप tour package book करते हैं, तो budget package से लेकर luxury package तक हमारे पास available हैं कुछ इस तरह के room आपको package में मिलने वाले हैं, depend करेगा कि आपका tour package कौन सा है ये room आज हमारे पास रहेगा, आज रात का stay हम यहीं पर करने वाले हैं, room में एक balcony भी है वो दर सामने mall road है, और ये है washroom तो आज करेंगे, मनाली में इस वक्त जम कर बरफबारी शुरू हो चुकी है, जो आपको आने वाले वीडियोस में देखने के लिए मिलेगा तो बने रहेगा इस सीरीज के साथ, सारे एपिसोड जरूर देखेगा, लाइव अपडेट के लिए इंस्टाग पर follow कर सकते हैं, यहां के फोटो देखने चाहते हैं, तो भी इंस्टाग पर follow जरूर करिएगा, अब इक लिए bye, बहुत बहुत धन्यवाद